हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में सीखेंगे English के ज़रूरी Conjunction जो अंग्रेजी बोलने में काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। यूज ऑफ एंड, एंड का मतलब है और, जिससे बोलते हैं वो और मैं स्कूल जाऊंगा। यहाँ पर और प्रयोग हुआ है, इसके लिए अंग्रेजी में शब्द है एंड। जैसे he and I will go to school. मैं किताब और मोबाइल खरीदना चाहता हूँ। I want to buy a book and a mobile. तो इसे हम प्रयोग कर सकते हैं। हाउ, हाउ का मतलब है कैसे, जैसे इसका प्रयोग करते हैं तुमने कैसे उससे पैसे लिया। How did you take money from him. यहाँ पर देखिए हाउ डब्ल्यू एस फैमिली का एक वर्ड है जो प्रयोग किया जा रहा है कैसे के लिए, जो प्रयोग किया जा रहा है वे जानने के लिए, मतलब तरीका जानने के लिए। वो कैसे पेड़ काटा, how did he cut the tree. यहाँ पर हाउ का प्रयोग कैसे के सेंस के लिए प्रयोग किया गया है। बट, बट का मतलब है परंतु, या फिर चाहे तो आप बोल सकते हैं किंतु, चाहे तो आप बोल सकते हैं लेकिन, ये सभी एक वर्ड का मीनिंग है। जैसे बोलते हैं वो स्कूल गया परंतु मैं सो रहा हूँ, तो सेंटेंस है he went to school but I am sleeping. Ramesh किताब पढ़ रहा है परंतु मैं टीवी देख रहा हूँ। Ramesh is reading the book but I am watching TV. यहाँ पर परंतु शब्द जो है सेंटेंस में Conjunction का काम कर रहा है, मतलब ये कनेक्टर का काम कर रहा है। दैट, दैट का मतलब है कि, दैट का प्रयोग मल्टीपल तरीके से किया जाता है, लेकिन यहाँ पर मीनिंग है कि का। उसने मुझसे कहा कि मैं बाजार जाऊंगा, तो सेंटेंस बनेगा he he told me that he would go to market. ये डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में बनाया गया है। ही टोल्ड मी, उसने मुझसे कहा कि वो बाजार जाएगा। रवि ने कहा कि मैं कार खरीदना चाहता हूँ। Ravi told that he wanted to purchase a car. तो ऐसे ही सेंटेंसेस बना सकते हैं कई सारे। बोथ, बोथ का मतलब है दोनों, जैसे तुम दोनों किताब पढ़ रहे थे, तो सेंटेंस बनेगा बोथ ऑफ यू, मतलब तुम दोनों वर रीडिंग द बुक, किताब पढ़ रहे थे। बोथ के बाद जो भी हमारा वर्ब आएगा वो हमारा प्लुरल होगा। ये बोथ के साथ हम कोई भी नाउन या प्रोनाउन को प्रयोग कर सकते हैं। इससे हम बोल सकते हैं both of you, both of him, both of her, both of us, ऐसे हम प्रयोग कर सकते हैं प्रोनाउन के ऑब्जेक्टिव केस को। हम दोनों बाजार जाएंगे, both of us will go to market. यहाँ पर अस प्रयोग किया गया है हम के लिए।
नोर, नोर का मतलब है ना तो, जैसे ना तो मैं ना तो तुम यह काम करोगे। तो सेंटेंस बनेगा neither I nor you will do this work. ना तो वो ना तो उसका भाई घर गया। Neither he nor his brother went to house. यहाँ पर आप समझ सकते हैं Conjunction के रूप में प्रयोग किया गया है। नीदर के बाद नाउन या प्रोनाउन, नोर के बाद नाउन या प्रोनाउन, इसके बाद वर्ब, जैसा कि वर्ब के साथ ऑब्जेक्ट भी आता है। नीदर के साथ ही देखिए आपका प्रोनाउन है, नोर के साथ यहाँ पर नाउन प्रोनाउन इससे प्रयोग किया गया है। इधर, इधर का मतलब है या तो, या तो रवि या तो मैं उससे मिलूंगा। तो सेंटेंस होगा इधर रवि और I will meet him. या तो रवि या तो मेरा दोस्त उसे पीटा। इधर रवि और my friend beat him, या बेट हिम बोलेंगे क्योंकि सेंटेंस हमारा पास्ट इंडेफिनिट है, मतलब हमारा we to है। यहाँ पर देखिए इधर और इज जो है इसके बीच में इधर और इधर के बाद नाउन, इधर के बाद यहाँ पर नाउन, ऐसे प्रयोग कर सकते हैं। When, when का मतलब है कम, इसका प्रयोग करते हैं टाइम जानने के लिए। तुम कब उससे मिलोगे, when will you meet him. वो कब बाजार जाएगा, when will he go to market. तो डब्ल्यू एच फैमिली का एक वर्ड है जिसका प्रयोग सेंटेंस के शुरू में किया जाता है। इसके बाद जो भी हेल्पिंग वर्ब होगा टेंस के अनुसार उसे लिख देंगे। इफ, इफ का मतलब है यदि, या फिर आप बोल सकते हैं अगर, दोनों तरीके से आप इसे प्रयोग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप समझते हैं इसके एग्जाम्पल्स क्या है। यदि मैं एक पक्षी होता तो आकाश में उड़ता, तो सेंटेंस बनाएंगे if I were a bird I would fly in the sky. तो सेंटेंस के शुरू में इफ का प्रयोग किया गया है और ये यहाँ का इसका मीनिंग है यदि का। ये सेंटेंस कंडीशनल सेंटेंस कहलाते हैं। यदि वो पेड़ काटा होता तो वो घर आ चुका होता। If he had cut the tree he would have come to house. यहाँ पर देखिए इफ का प्रयोग किया गया है, सेंटेंस का मीनिंग आप देख सकते हैं हिंदी से इंग्लिश में है। नाउ, नाउ का मतलब है अब, जैसे मैं अब जा रहा हूँ, I am going now. वो अब काम नहीं करेंगे, he will not work now. Now शब्द को आप चाहें तो सेंटेंस के शुरू में भी प्रयोग कर सकते हैं। और, और का मीनिंग है या, जैसे मैं या तुम उसका मदद करोगे, आई और you will help him. यहाँ पर और का प्रयोग किया गया है Conjunction के रूप में, जो आई को भी कनेक्ट कर रहा है और यू को भी कनेक्ट कर रहा है। रवि या प्रिया खाना पकाएगी, रवि और प्रिया विल कुक फूड। यहाँ पर देखिए दो नाउन के बीच में और का प्रयोग किया गया है, मतलब ये दोनों जोड़ने का, कनेक्ट करने का काम कर रहा है।
एज, एज का मतलब है जैसा, जिसे बोलते हैं जैसा तुम चाहते हो, एज यू वांट, जैसे तुम कहते हो, एज यू से, जैसा उसने कहा मैंने किया, I did as he said. तो ऐसे ही सेंटेंसेस कई सारे बना सकते हैं। एज इफ, एज इफ का मतलब है मानो, जैसे वो ऐसे डांस करती है मानो डांसर हो। She dances in such a way as if he were a dancer. यहाँ पर फीमेल है, यहाँ पर प्रयोग होगा she, she were a dancer. यहाँ पर एज इफ सेंटेंस के बीच में प्रयोग किया जा रहा है, मतलब दो सेंटेंस के बीच में ये सेंटेंस में काम कर रहा है Conjunction का, मतलब कनेक्टर का। तुम ऐसे बोल रहे हो जैसे वक्ता हो, you are speaking in such a way as if you are a speaker. यहाँ पर एज इफ का मतलब है मानो और इसका प्रयोग Conjunction के रूप में किया जा रहा है। सो दैट, सो दैट का मतलब है ताकि, इसका भी प्रयोग Conjunction के रूप में करते हैं। मैं पढ़ाई करता ताकि एक अच्छी नौकरी पा सकूँ, मैं पढ़ाई करता हूँ ताकि एक अच्छा नौकरी पा सकूँ। I study so that I can get a good job. वो जल्दी आ गया ताकि शाम में घर जा सके। He came soon so that he can go to house. He can go to house in the evening. यहाँ पर ऐसे प्रयोग कर सकते हैं, he can go to house in the evening. That, that का मतलब है उस, जैसे बोलते हैं मैं उस किताब को फेंक दिया था। I had threw that book. That book का मतलब है उस किताब। वो इस किताब को ले गया, वो उस किताब को ले गया। He took that book. ऐसे ही सेंटेंसेस बना सकते हैं। Unless, Unless का मतलब है जब तक, जैसे जब तक तुम यहाँ नहीं आओगे मैं तुम्हें पैसे नहीं दूंगा। Unless you don't come here I will not give you money. Sentence जब भी आप Unless से बनाते हैं वो सेंटेंस आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट में बनेगा। अगर वो सेंटेंस Hindi में फ्यूचर इंडेफिनिट में लिखा हुआ है तो ऐसे आप देख सकते हैं। और दूसरा सेंटेंस फ्यूचर इंडेफिनिट में बनेगा, चाहे वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो। जब तक वो परीक्षा पास नहीं करेगा मैं यहाँ आने नहीं दूंगा। Unless he passes the exam I will not let him come here. यहाँ पर देखिए Unless का प्रयोग है और सेंटेंस Hindi में फ्यूचर में लिखा हुआ है, लेकिन बना English में प्रेजेंट इंडेफिनिट में है। वेदर, वेदर का मतलब है चाहे, जिससे बोलते हैं चाहे तुम जाओ या नहीं मुझे कोई परवाह नहीं है। Whether you go और नॉट आई डोंट केयर। चाहे वो किताब पढ़े या नहीं मैं उससे कुछ नहीं बोलूंगा। Whether he reads a book or not I will not say to him, I will not say to, अब यहाँ देखिए उसे, उसे के लिए यू नहीं बल्कि यहाँ पर हिम हो जाएगा। I will not say to him anything, मैं उसे कुछ नहीं बोलूंगा।
When ever, when ever का मतलब है जब कभी भी, जब कभी भी तुम उससे मिलोगे उसे पैसे दे देना। Whenever you meet him give him some money, give him money ऐसे बोल सकते हैं। जब कभी तुम इसे लेना चाहो इसे ले सकते हो। Whenever you want to take it you can. After, after का मतलब है बाद में, जिसे वो रमेश के बाद पैसे दिया। He gave money after Ramesh. After Ramesh का मतलब है रमेश के बाद। मैं खाना के बाद उससे मिला। I met him after food. After food मतलब खाना के बाद। एज सुन एज इसका मतलब है जैसे ही, जैसे ही मैं उससे मिला वो हंसने लगा। As soon as I met him he started laughing. I he started laughing मतलब वो हंसने लगा। एज सुन एज मतलब जैसे ही, जैसे मैं उसे पैसे दिया वो दुकान चला गया। तो सेंटेंस होगा as soon as I give I gave him money, जैसे ही मैंने उसे पैसे दिया he went to the shop, वो दुकान चला गया। एज लॉन्ग एज इसका मतलब है जितनी देर, जैसे जितनी देर तुमने इंतजार किया मैं वहां काम कर रहा था। As long as you waited I was working there. जितनी देर वो बैठा रहा मैं सो रहा था। As long as he kept sitting I was sleeping. तो ये जितनी देर के लिए प्रयोग किया जाता है एज लॉन्ग एज, और ये सेंटेंस में Conjunction का काम कर रहा है। बिकॉज, बिकॉज का मतलब है क्योंकि, जैसे वो सो रहा है क्योंकि उसे बुखार है। He is sleeping because he has a fever. मैं काम कर रहा हूँ क्योंकि मुझे पैसे की जरूरत है। I am working because I need some money. Before, before का मतलब है पहले, जिसे हम प्रयोग करते हैं वो मुझसे पहले पहुंच गया। ही रीच्ड, ही रीच्ड वो पहुंच गया, बिफोर मी मुझसे पहले। गाड़ी खुलने से पहले मैं स्टेशन पहुंच गया। I had reached the station before the train started. ये सेंटेंस में आप देख सकते हैं कि पहले मतलब ये बिफोर शब्द Conjunction के रूप में यहाँ पर प्रयोग किया गया है और यहाँ पर प्रयोग किया गया है प्रीपोजिशन के रूप में, मतलब एक ही शब्दों का प्रयोग मल्टीपल तरीके से किया जाता है। बताता वो है कि कैसे वो काम कर रहा है सेंटेंस में, उससे पता चलेगा ये Conjunction है या प्रीपोजिशन है। फॉर, फॉर का मतलब है के लिए, वो काम के लिए ऑफिस गया। He went to office for work. Ramesh laptop के लिए यहाँ आया है। Ramesh has come here for the laptop. तो फॉर का मतलब है के लिए, फॉर का मतलब है के लिए।
येट, येट का मतलब है अभी तक। मैं अभी तक उससे नहीं मिला हूँ। I have not met him yet. I have not met him yet. मैं अभी तक उससे नहीं मिला हूँ। वो अभी तक किताब नहीं पढ़ा है। He has not read the book yet. तो सेंटेंस में येट का प्रयोग सबसे लास्ट में किया जाता है और इसका मीनिंग अभी तक के लिए होता है। सो, सो का मतलब है इसीलिए। वो मुझसे क्रोधित है इसलिए मैं यहाँ हूँ। He is angry with me so I am here. तो सो का जो मीनिंग है इसीलिए का। वो खेल रहा है इसलिए मैं पढ़ रहा हूँ। He is playing so I am reading. Only, only का मतलब है केवल। वो केवल अंग्रेजी जानता है। He knows English only. Only का प्रयोग सेंटेंस के लास्ट में या शुरू में प्रयोग कर सकते हैं। तुम केवल उससे पता पूछा। You asked him address only. तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि ओनली का मतलब है केवल या सिर्फ। मैं केवल, मैंने टेबल पर किताब रखा। I kept the book on the table only. यहाँ पर आप प्रयोग कर सकते हैं ओनली का। सिंस, सिंस का मतलब है से, जिसका प्रयोग पॉइंट ऑफ टाइम के लिए किया जाता है, मतलब जिसमें कैलेंडर या वॉच का टाइम हो उससे आप लिखते हैं। वो सुबह से काम कर रहा है। He has been working since morning. वे लोग 2010 से मैच खेल रहे हैं। They have been playing the match since 2010। ये दोनों टाइम आपको कैलेंडर या वॉच में मिल जाएँगे। सुबह, शाम, बचपन, इन सभी के साथ सिंस का प्रयोग किया जाता है से के लिए, जैसे सुबह से सिंस मॉर्निंग, 2010 से सिंस 2010, ऐसे प्रयोग करते हैं। तुम शाम में किताब, शाम से किताब पढ़ रहे हो। You have been reading the book since evening. तो यहाँ पर ऐसे ये प्रयोग किया जाता है। यूज ऑफ देन, देन का मतलब है से, और इसका प्रयोग किया जाता है कंपेयर करने के लिए। तुम उससे लंबा हो। यू आर टॉल, यहाँ, यहाँ पर होगा टॉल नहीं बल्कि taller. You are taller than him, तुम उससे लंबा हो। मैं तुमसे आगे हूँ। I am ahead than you, ऐसे प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ पर टॉल एडजेक्टिव है, इस वजह से टॉल को टॉलर करना पड़ेगा, जो कि अगर आप डिग्री, डिग्री जानते होंगे तो पता होगा। दो, दो मीन्स हालांकि है, हालांकि मैं बीमार था फिर भी काम कर रहा था। Though I was ill even then, मतलब फिर भी आई वॉज वर्किंग। हालांकि वो अमीर हैं फिर भी कंजूस हैं। Though he is rich even then he is miser.
Until, Until का मतलब है जब तक, जब तक मैं नहीं आता हूँ तब तक तुम यहाँ बैठ सकते हो। तो सेंटेंस होगा until I come you can sit here. जब तक वो नहीं आया मैं काम करता रहा। Until he came I kept working. तो ऐसे प्रयोग किया जाता है Until का। Until का प्रयोग करते हैं टाइम बताने के लिए, जहां पर टाइम का बोध हो वहां पर Until का प्रयोग कर सकते हैं जब तक के लिए। वाइल, वाइल का मतलब है जबकि, वो खेल रहा है जबकि तुम पढ़ रहे हो। He is playing while you are reading. While का प्रयोग सेंटेंस में Conjunction के रूप में है। वे लोग सो रहे हैं जबकि हम लोग टीवी देख रहे हैं। They are sleeping while we are watching TV. तो ऐसे ही प्रयोग करते हैं वाइल का जबकि का मीनिंग के लिए। ऑल्दो, ऑल्दो का मतलब है यद्यपि, जिससे हम बोलते हैं यद्यपि मैं भूखा हूँ खाने को कुछ नहीं है। Although I am hungry comma there is nothing to eat. लेकिन बोलने के समय कॉमा नहीं बोलते, लेकिन यहाँ पर नजर डालने के लिए मैंने कॉमा बोला है। यद्यपि वो गरीब है फिर भी वो मदद करता है। Although he is poor he helps. He helps मतलब वो मदद करता है, जिसका मदद करता है आप यहाँ ऑब्जेक्ट में लिख सकते हैं। एज मच एज इसका मतलब है जितना, जितना चीनी तुमने खरीदा मेरे पास नहीं है। As much as you bought sugar I don't have. जितना तेल वो बेचा मुझे पैसे नहीं दिया। As much as he sold oil he did not give me money. यहाँ पर देखिए सेंटेंस कैसे हैं, एज मच एज मतलब जितना, he sold, he sold oil उसने तेल बेचा या तेल वो बेचा। एज दो, एज दो का मतलब है मानो, जैसे बोलते हैं वो ऐसे अंग्रेजी बोलता है मानो अंग्रेज हो। He speaks English in such a way as though, as though का मतलब है मानो, he were an English man, वो अंग्रेज हो। तुम ऐसे बोलते हो मानो वक्ता हो। You speak in such a way as though you were a speaker. Even, even का मतलब है भी, जैसे मैं भी बाजार नहीं गया। Even I didn't go to market. वो हिंदी भी नहीं जानता है। Even he doesn't know Hindi. यहाँ पर इवन का मतलब है भी का, इवन का मतलब है भी का।
इवन इफ इसका मतलब है भले ही, जिससे हम बोलते हैं भले ही तुम मुझसे भूल जाओ, मैं तुम्हें नहीं भूल सकता हूँ। Even if you forget me I can not forget you. भले ही तुम मुझसे गाली दो, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा। Even if you abuse me I will not say anything to you. तो इवन इफ का मतलब है भले ही। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सेंटेंस कितना अच्छे तरीके से बनाया जा रहा है और आसानी से आप बना सकते हैं सेम टू सेम कॉपी करके। नाउ सिंस इसका मतलब है अब से, जैसे अब से तुम वहां नहीं जाओगे। Now since you will not go there, अब से वो यहाँ काम नहीं करेगा। Now since he will not work here, यहाँ पर अब से का मतलब है now since. Now that, now that का भी मतलब है अब से, जैसे हम बोलते हैं अब से मैं काम करूंगा। Now that I will work, अब से मैं काम करूंगा। अब से तुम कार चलाओगे। Now that you will drive a car. Once, once का मतलब है एक बार, एक बार मैं उससे मिलना चाहता हूँ। Once I want to meet you, एक बार कोशिश करो, ट्राई वंस। आप चाहें तो वंस को सेंटेंस के लास्ट में भी प्रयोग कर सकते हैं, शुरू में भी कर सकते हैं। फॉन्ड ऑफ इसका मतलब है शौकीन होना कोई भी काम करने के या कोई भी काम के। मैं अंग्रेजी का शौकीन हूँ, I am fond of English. तुम कार चलाने के शौकीन हो, you are fond of driving a car. Fond of के साथ अगर वर्ब आना होगा तो वो वर्ब वी फोर होगा या फिर कोई नाउन होगा English के जैसे। बाउंड टू इसका मतलब है तय है, जैसे उसका अंग्रेजी बोलना तय है। He is bound to speak English. उसका आज यहाँ आना तय है। He is bound to come here today. यहाँ पर बाउंड टू के बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आएगा, बाउंड टू के बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आएगा। गुड एट, गुड एट का मतलब है अच्छा है, वो अंग्रेजी बोलने में अच्छा है। He is good at speaking English. तुम काम करने में अच्छे हो, you are good at working. About to, about to का मतलब है वाला है, वो वहां पहुंचने वाला है। He is about to reach there. तुम उससे पैसे, तुम लोग पैसे कमाने वाले हो। You are about to earn money, you are about to earn money, तुम उससे, तुम पैसे कमाने वाले हो। यूज्ड टू इसका मतलब है आदी है। प्रिया गेम खेलने का आदी है। Priya is used to playing the game. तुम लोग शराब पीने का आदी हो। You are used to drinking wine. Used to के बाद जो भी वर्ब आएगा वो वी फोर होगा। यूज्ड टू के बाद जो भी वर्ब आएगा वो वी फोर होगा। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं जो बताता है प्रेजेंट में हैबिट कि कोई काम करने का, कोई भी काम करने का आदी है।
Above, above का मतलब है ऊपर, जिसे बोलते हैं फोटो के ऊपर एक फोटो है, मतलब इसे समझिए ये दीवार है और इस दीवार में एक फोटो यहाँ पर है और इसके ऊपर सीधा में एक फोटो और है, तो वहां पर आप अबव का प्रयोग करते हैं। सेंटेंस बनेगा there is a photo above photo. Description के ऊपर टाइटल है, there is there is title above description, there is a title बोल सकते हैं, टाइटल है अबव डिस्क्रिप्शन मतलब डिस्क्रिप्शन के ऊपर। अमंग, अमंग का मतलब है बीच में, जैसे भारत, पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के बीच आज मैदान, आज मैच होने वाला है। The match is about to happen among India, Pakistan and New Zealand. Bharat, Pakistan और न्यूजीलैंड के बीच आज मैच होने वाला है। रमेश आज रमेश, अमन और सुमन के बीच में मैं बैठा था। यहाँ पर देखिए बीच में, के बीच में के लिए प्रयोग करते हैं अमंग। जैसे I was sitting among Ramesh, Aman and Suman. Among का प्रयोग करते हैं जब दो लोगों से अधिक की बात हो, मतलब दो से अधिक हो। अगर दो हो तो बिटवीन है हमारे पास, दो से अधिक हो तो अमंग है। बिनीथ, बिनीथ का मतलब है के नीचे, जैसे तकिया के नीचे मोबाइल है। There is a mobile beneath the pillow. यहाँ पर बिनीथ का प्रयोग तब करते हैं, समझिए ये तकिया है और इस तकिया के नीचे फोन है। ये तकिया और फोन एक दूसरे से टच कर रहा है और तकिया पूरी तरह से फोन को ढका हुआ है, मतलब ढक दिया है। किताब के नीचे पैसे हैं। There is money beneath the book, मतलब बुक ने पैसे को ढक दिया है और बुक के नीचे पैसे हैं। फ्रॉम, फ्रॉम का मतलब है से, जैसे वो दिल्ली से आ रहा है। He is coming from Delhi. From का यूज करते हैं किसी भी जगह से जब आप अलग होते हैं, जब आप दूरी बनाते हैं उस समय, जैसे दिल्ली से आ रहा है, दिल्ली से वो अलग हो रहा है। तुम स्कूल से आ रहे हो, you are coming from school. From का भी प्रयोग किया गया है एक प्रीपोजिशन के जैसा, जो कि आप प्रयोग कर सकते हैं। इवन देन, इवन देन का मतलब है फिर भी, जैसे वो गाली देता है, मैं फिर भी उससे बात करना चाहता हूँ। ही अब्यूजेस, वो गाली देता है, even then I want to talk to him, फिर भी मैं उससे बात करना चाहता हूँ। वो अंग्रेजी सीखता है फिर भी अंग्रेजी नहीं बोल पाता है या बोल नहीं सकता है। तो सेंटेंस सुनेगा ही लर्न्स English, वो अंग्रेजी बोलता है, वो अंग्रेजी सीखता है, वो अंग्रेजी सीखता है, he learns English, even then फिर भी वो अंग्रेजी नहीं बोल सकता है, he can not speak English, वो अंग्रेजी नहीं बोल सकता है, he can not speak English.
इनकेस, इनकेस का मतलब है यदि, जिसे बोलते हैं पत्र लिख लो अगर ऑफिस में जरूरत पड़ जाए तो। तो सेंटेंस बनेगा write a letter in case you need in the office. तो इनकेस का मतलब है कि आपका मीनिंग है अगर का या फिर यदि का। पैसे ले लो अगर कुछ खरीदना पड़े तो, take money in case you need to buy something, ऐसे बोल सकते हैं। ऐसे बोलता है कि छाता ले लो अगर बारिश हो जाए तो, वहां पर अगर के लिए इन केस का प्रयोग करते हैं। प्रोवाइडेड, प्रोवाइडेड का मतलब है शर्त है, जैसे मैं तुम्हें पैसे दूंगा, शर्त है कि तुम मुझे वापस करोगे। I will give you money provided you will return me. वो यहाँ आएगा, शर्त है कि तुम उसे रुकने नहीं बोलोगे। He will come here provided you will not say to him to stay. तो ऐसे ही प्रयोग किया जाता है प्रोवाइडेड का, शर्त है के लिए, शर्त है या बशर्ते, इस प्रकार के मीनिंग के लिए। So guys, thanks for watching, that's all for today.